पॉमन शर्मा रतनगड से लिखते हैं वर्तमान में सादू संत एसी गाड़ियों में एशो राम के साथ क्यों रहते हैं? क्यों संतों के लिए क्या कोई पाबंदी लगी हुई है? संत उंट पे बैटके आएं दस दिन में पहुंचेगे रतनगड सर्शा से क्या संतों ने किसी से ऐसी गाड़ियां मांग के लिए हैं? हम अपनी कमाई करते हैं, हम भी ट्रेक्टर चलाते हैं, हम भी खेती बाड़ी करते हैं उससे जो हम दनाती अपना कपड़ा पहनते गाड़ी लेते हैं तो पेट में दूसरे के दर्द क्यों हो रहा है? क्या आपसे कोई दान मांगा? क्या दक्षिना मांगी? अगर ऐसा कुछ मांगा हो, तो तो आप कहने के अकदारे क्यों लेते हैं? हम तो भाई, अपनी दो-चार या छे गाड़ीयां, बाकि सब, कोई राजस्तान के सेवादार, कोई हर्याना के, कोई दिल्ली के, कोई जूपी के, सेंगरों गाड़ीयां चलती हैं, टेंट लगाते हैं, आपको पंखा देते हैं, पानी पिलाते हैं, लंगर बोजन बनाते ह किसी से कुछ भी नहीं लेते, सिर्फ ससंग करके जाते हैं, और गाड़ी हम अपनी पैसे से कमाई से लेते हैं, किसी की ठगी मार के या मांग के नहीं लेते, जा चड़ावे से नहीं लेते, यह हकीकत है, अपनी मेहनत की कमाई से, चाहे कोई जाज ले ले, किसी की पेट में